चलिए अब हम जो है C Language के अंतर्गत कांस्टेंट एवं लिटरल्स के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो देखिए जो कांस्टेंट और लिटरल्स है वो क्या होते हैं वो हम यहाँ पे विस्तार से जानेंगे। उसके पहले मैं बेसिक डेफिनेशन इसकी बता देता हूँ। तो कांस्टेंट जो है इसके पहले हमने जो है टोकन्स के बारे में पढ़ा है, ठीक है। टोकन्स आपने पढ़ा है, टोकन्स के अंतर्गत हमने बहुत सारी चीज़ें देखे, उसी में से एक चीज़ और थी जिसका नाम था कांस्टेंट। जैसे कि मैंने बताया था कांस्टेंट का मैंने एक एग्जांपल भी बताया था जिसको कॉन्स्ट कीवर्ड के तौर पर हम जो है इसको डिफाइन करते हैं और दो तरीके से इसको डिफाइन करते हैं। एक तो होता है कॉन्स्ट कीवर्ड के तौर पर और एक होता है जो प्री प्रोसेसर है और उसके साथ में हम डिफाइन लगाते हैं, इसके द्वारा जो है इसका उपयोग किया जाता है। अब आपको ये भी पता होगा कि कांस्टेंट जो होती है फिक्स्ड होते हैं। कांस्टेंट क्या होते हैं, फिक्स्ड होते हैं, और वेरिएबल जो होते हैं वो डायनेमिक होते हैं, यानी कि इनकी वैल्यू रन टाइम पे चेंज कर दी जाती है। परंतु कांस्टेंट की जो वैल्यू है जब तक कि प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन नहीं होता तब तक कि इसकी वैल्यू फिक्स्ड रहती है, यानी कि इसका नाम जो है कांस्टेंट इसी के नाम पे है कि ये जो होते हैं हमेशा फिक्स्ड होते हैं। और आपको ये भी पता है कि इसको इनिशियलाइज मतलब जब हम डिक्लेयर करते हैं, जैसे हमने कॉन्स्ट कीवर्ड से इसको क्या किया डिक्लेयर, मतलब कॉन्स्ट फ्लोट करके हमने ले लिए ए और इक्वल करके उसको कोई वैल्यू दे दी, और ये जो वैल्यू दिए हैं जैसे मान लीजिए हमने दे दिए हैं आ, कुछ भी दे दिए हैं थ्री पॉइंट वन फोर इस प्रकार से वैल्यू दे दी, तो ये वैल्यू जो है यहाँ पे फिक्स्ड हो गई, किसकी, ए की, मतलब ये पूरे प्रोग्राम को रन होने तक यहाँ पे जो है वैल्यू चेंज नहीं की जाएगी, मतलब क्या है ये फिक्स्ड है। और यहाँ पे जो वैल्यू दी जा रही है इसको हम बोलेंगे लिटरल्स, यानी कि कॉन्स्ट कीवर्ड से हमने एक वेरिएबल लिए और इस वेरिएबल को हमने क्या बोले हैं कांस्टेंट, यानी कि एक स्थायी वेरिएबल या फिक्स्ड वेरिएबल हो गया। और लिटरल्स क्या हुआ, इसमें जो वैल्यू दी जा रही है, अब लिटरल्स की जो वैल्यू है मतलब लिटरल्स अलग अलग प्रकार के हो सकते हैं। अभी हमने क्या दिए हैं थ्री पॉइंट वन फोर, यानी कि ये क्या है एक फ्लोट वैल्यू है। फ्लोट वैल्यू का मतलब जो होता है, यहाँ देखिए फ्लोटिंग पॉइंट वाली, इसके बदले में इंट भी हो सकता है, इसके बदले में स्ट्रिंग भी हो सकता है, मतलब जो लिटरल्स है वो अलग अलग प्रकार के हो सकते हैं। इसलिए यहाँ पे लिटरल्स के प्रकार भी हम देखेंगे, कांस्टेंट के प्रकार भी देखेंगे, ठीक है, सारी चीज़ें विस्तार से जानते हैं। तो चलिए इसको जो है स्टार्ट करते हैं कांस्टेंट की सारी चीज़ें हम जानने के लिए। तो देखिए यहाँ हम सबसे पहले देखते हैं, जैसे आपने मैथ्स तो पढ़ा ही होगा, मैथ्स में आपने जो है कांस्टेंट भी पढ़ा होगा, ठीक है। अब किसी किसी का मैथ्स सब्जेक्ट नहीं रहता तो हम जो है इसको टेंथ तक तो मैथ्स कंपलसरी सभी पढ़ते हैं। तो हमने देखे थे वहाँ पे जो कांस्टेंट होता है वो फिक्स्ड होता है, और एक पढ़े थे वेरिएबल, तो वेरिएबल जो होता है वो अस्थायी, यानी कि इसकी वैल्यू जो है परिवर्तनशील होती है, चेंजेबल होती है। तो सिंपल सी बात है, उसी प्रकार अगर C Language में बात करें तो कांस्टेंट यहाँ पे जो होता है फिक्स्ड होता है, यानी कि एक वेरिएबल होता है, वेरिएबल जो होता है नॉर्मल वेरिएबल जिसकी वैल्यू चेंज कर दी जाती है, अपडेट कर ली जाती है बार बार, परंतु कांस्टेंट जो होता है वो एक ही बार यहाँ पे वैल्यू एक्सेस करता है और उसकी वैल्यू चेंज नहीं की जा सकती। नॉर्मल वेरिएबल जो होता है ऐसे वेरिएबल होते हैं जिसकी वैल्यू को हम प्रोग्राम के एग्जीक्यूशन के दौरान कई बार चेंज कर सकते हैं, परंतु कांस्टेंट में ऐसी फैसिलिटी उपलब्ध नहीं है। इसको जब डिक्लेयर करते हैं उसी समय वैल्यू इसको प्रोवाइड कर दी जाती है और रन टाइम पे इसकी वैल्यू चेंज नहीं होती, किसकी, कांस्टेंट की। ठीक है, तो ये हम देखेंगे आगे प्रोग्राम में। उसके अलावा कांस्टेंट एक ऐसा वैल्यू या वेरिएबल होता है जो एक बार डिक्लेयर होने के बाद पूरे प्रोग्राम के एग्जीक्यूशन तक इसमें कोई भी चेंजेस आपको देखने को नहीं मिलेंगे। ठीक है, इसके अलावा हम देखें तो कांस्टेंट एक प्रकार की फिक्स्ड वैल्यू होती है, इसमें वैल्यू कुछ भी हो सकती है और वैल्यू को क्या क्या कहा जाता है, literals कहा जाता है। कांस्टेंट भी एक जो है नॉर्मल वेरिएबल की तरह ही होता है। ठीक है, परंतु इसमें एक छोटा सा पॉइंट क्या है कि इसमें वैल्यू चेंज नहीं होती और कॉन्स्ट कीवर्ड से इसको डिक्लेयर किया जाता है। और यहाँ पे देखिए प्रोग्राम के रन करने तक उसमें कोई भी बदलाव नहीं किया जा सकता। किसमें, कांस्टेंट में। आप कांस्टेंट कितने प्रकार से यहाँ पे यूज़ किए जा सकते हैं प्रोग्राम में, एक तो जो होता है कॉन्स्ट कीवर्ड के तौर पर यूज़ किया जा सकता है और एक जो है डिफाइंड प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव्स। अब प्री प्रोसेसर मतलब जिसको हेडर फाइल के साथ में लिखा जाता है, हैश जो स्पेशल सिंबल है उसके साथ में, इसको बोला जाता है प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव्स। इसके बारे में आगे हम विस्तार से जानेंगे प्री प्रोसेसर के बारे में। अभी आपको सिर्फ पता होना चाहिए कि हैश लगाकर जिस भी चीज़ को लिख रहे हैं यानी कि प्री प्रोसेसर है वो। ठीक है, जैसे हमने हैश लगाकर क्या लिखे थे, इंक्लूड लिखे थे, तो इसका मतलब क्या है, ये प्री प्रोसेसर है। और यहाँ पे हमने हेडर फाइल का नाम लिखे थे S T D I O dot H, dot H लिखे और ये इस प्रकार से हमने लिख दिए, यानी कि स्टैंडर्ड इनपुट आउटपुट जिसका प्रयोग जो होता है प्रिंट एफ और स्कैन एफ के लिए यूज़ होता है, यानी कि इसकी डेफिनेशन कहाँ पे है, S T D I O dot H में। तो चलिए पहला जो तरीका है वो देखते हैं किसके तौर पर, वाई कॉन्स्ट कीवर्ड, यानी कि कॉन्स्ट कीवर्ड के तौर पर जो है इसका उपयोग हम करके देखते हैं कांस्टेंट का। तो कॉन्स्ट कीवर्ड का यूज सिंपल सी बात है, जहां हम सिर्फ इंट का प्रयोग करते थे उसके सामने कॉन्स्ट लग जाता है और जो वैल्यू है वो यहाँ पे डेफिनेशन यानी डिक्लेरेशन के समय ही इनिशियलाइज कर दी जाती है। जैसे उदाहरण देखते हैं, कॉन्स्ट कीवर्ड हम लगाएंगे, कॉन्स्ट कीवर्ड लगाने के बाद डेटा टाइप लिखते हैं और डेटा टाइप लिखने के बाद वेरिएबल का नाम लिखते हैं जिसमें वैल्यू स्टोर हो रही है, यानी कि जिस लोकेशन में वैल्यू स्टोर हो रही है उसका नाम जो होता है वेरिएबल का नाम, और किस टाइप का होगा वो डेटा टाइप डिफाइन करता है। अब कांस्टेंट बना रहा है तो कॉन्स्ट कीवर्ड लगाते हैं। तो सिंपल सी बात एग्जांपल में हम देखते हैं कॉन्स्ट फ्लोट टाइप का हमने ले लिए और पाई, पाई का जो वैल्यू होगा 3.14, ये बाय डिफॉल्ट हम स्टोर कर देते हैं, क्यों, क्योंकि कॉन्स्ट ली है। तो जैसे ही हम इसको रन करेंगे तो ये पाई की वैल्यू रिटर्न करेगा, परंतु रन टाइम पे चेंज करने की फैसिलिटी यहाँ पे आपको नहीं मिलेगी। ठीक है, इसके अलावा कॉन्स्ट कीवर्ड का यूज़ जो है हम किसी भी डेटा टाइप के साथ कर सकते हैं, जैसे कि मैंने बताया अभी इंट, फ्लोट या फिर स्ट्रिंग या किसी भी प्रकार के जो डेटा टाइप है उसमें हम कॉन्स्ट कीवर्ड का उपयोग करके यहाँ पर कांस्टेंट उसको बना सकते हैं। ठीक है, जैसे कि हम वेरिएबल बनाते हैं और यहाँ पे देखिए उस वेरिएबल के डिक्लेरेशन के टाइम जो वैल्यू असाइन कर दी जाती है वो पूरे पूरे जो प्रोग्राम है उसमें रन टाइम तक, रन टाइम या पूरा प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन एंड होते तक यहाँ पे चेंज नहीं किया जाएगा जब भी हम कोई वैल्यू स्टोर करेंगे। जैसे यहाँ हमने स्टोर करे हैं 3.14, यानी कि ये चेंज नहीं होने वाली है कब तक, जब तक कि पूरा प्रोग्राम रन नहीं हो जाता। अगर ऐसे वैल्यू की जो ऐसे वेरिएबल की जो वैल्यू है उसको बाद में चेंज करने का प्रयास करते हैं तो कंपाइलर क्या देगा, एरर। अब कंपाइलर क्या होता है इसके बारे में हमने पहले ही जान चुके हैं, एक प्रकार का ट्रांसलेटर है जो कि सोर्स कोड को डेस्टिनेशन कोड में कन्वर्ट करता है, यानी कि यहाँ पे ह्यूमन रीडेबल कोड को मशीन जो रीडेबल कोड है यानी कि जीरो वन में कन्वर्ट करता है कंपाइलर। अब यहाँ एग्जांपल बात करते हैं, तो प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव्स हम लिए, इंक्लूड लिए, S T D I O dot H लिए। ये कहाँ रन कराएंगे हम, ये रन कराएंगे, ये वाला प्रोग्राम आपका देखने को मिलेगा देव सी प्लस प्लस में। ये आपका टर्बो सी प्लस प्लस में देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि टर्बो सी प्लस प्लस और दोनों में मैंने अंतर बता चुका हूँ। जब हम टर्बो सी प्लस प्लस में लेते हैं तो यहाँ पे एक और हेडर फाइल इंक्लूड होगी, क्या नाम था उसका, कॉन आई ओ डॉट एच, और यहाँ आपको देखने मिलेगा C L R S C R definition के जस्ट नीचे, और यहाँ नीचे देखने को मिलेगा गेट सी एच। अब वॉइड की जगह इंट भी आता है, तो इंट जो होता है रिटर्न टाइप होता है, परंतु इंट जब लेंगे तो यहाँ पे आपको रिटर्न लिखना होता है, ठीक है, रिटर्न जीरो लिखना होता है। तो यहाँ देखिए जब हम इसकी वैल्यू को यहाँ देखिए एक और चीज़ मैं बताता हूँ, यहाँ जब इंक्लूड ये इसका आंसर तो ये आ जाएगा थ्री पॉइंट वन फोर, पर यहाँ देखिए कॉन्स्ट फ्लोट हमने दिए हैं क्या, पाई करके दिए हैं थ्री पॉइंट वन फोर, बाद में हम चेंज करते हैं तो ये एरर देगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे हम जो है इसको एक प्रोग्राम बनाकर देखते हैं कहाँ पे, पहले हम देख लेते हैं, चलिए देव सी प्लस प्लस में देखते हैं, क्यों, क्योंकि हम उसी में जो है हमको बहुत सारी फैसिलिटी मिलती है। हमने, मैंने आपको बताया था तरीका कि अगर आप इसका प्रयोग नहीं करना चाहते इस आईडीई का, तो आप टर्बो सी प्लस प्लस का यूज़ कर सकते हैं। तो मैं हमेशा इसका यूज़ करूँगा आगे आने वाले जितने भी प्रोग्राम है उसमें। तो देव सी प्लस प्लस हम यहाँ ओपन कर लेते हैं और हम देखिए जो है देव सी प्लस प्लस हमने ओपन कर ली, और ये जो प्रोग्राम है पहले से यहाँ पे टाइप करके रखा हूँ मैंने ताकि आपका समय बच सके। तो सेम टू सेम प्रोग्राम देखिए, include S T D include S T D I O dot H लगा, हेडर फाइल, वॉइड मेन लगा है, कॉन्स्ट कीवर्ड के तौर पर हमने जो है कांस्टेंट डिफाइन कर लिया, किस टाइप का है, फ्लोट टाइप का है, वेरिएबल का नाम पाई है, और पाई की वैल्यू क्या दे दी हमने थ्री पॉइंट वन फोर, ठीक है। अब यहाँ पे जब हम प्रिंट कराएंगे तो देखिए डबल कोट के अंदर जो वैल्यू सेम, जो टेक्स्ट हमको प्रिंट कराना है वो डबल कोट के अंतर्गत जैसे वैसे लिख दिए। और यहाँ ध्यान दीजिए ये फॉर्मेट स्पेसिफायर है। अभी हमने क्या लिए हैं, पहले हमने इंट लिए थे तो हमने क्या लगाए थे, मॉड्यूल डी। अभी हमने क्या लिए हैं, फ्लोट, तो इसके बदले में हमको लगाना है क्या, इसको चेंज करने का काम करता है मॉड्यूल एफ। तो ये जो वैल्यू है दशमलव, मतलब जो फ्लोटिंग वैल्यू है वो फ्लोटिंग टाइप कन्वर्ट करके पाई में स्टोर करेगा, मतलब आउटपुट के रूप में प्रदर्शित करेगा। तो जब हम इसको रन कराते हैं तो रन कराने के बाद आप देखिए इसकी जो आंसर है, देखिए the value of pi is three point one four. आप फ्लोटिंग पॉइंट लगा इसलिए जीरो जीरो वो ऑटोमेटिक यहाँ पे जोड़ ले रहा है। तो इसका मतलब क्या है, ये फ्लोटिंग पॉइंट। अब हम इसको कर देते हैं कमेंट। एक और प्रोग्राम है देखिए जो हमारा फ्लोट का ही है, इसको अब इसको कमेंट करने के लिए आपको मैं बता दूं देव सी प्लस प्लस में सबको आप सेलेक्ट करोगे और कंट्रोल के साथ जो स्लैश है, कंट्रोल के साथ स्लैश जो की है उसको उपयोग करोगे तो आपका जो है कमेंट हो जाएगा एक बार में, और एक बार में फिर से क्लिक करोगे मतलब वैसे ही तो आपका जो है ये वाला स्लैश आपको दबाना सिंगल, मतलब कंट्रोल के साथ ये सिंगल स्लैश आप दबाओगे तो कमेंट बन जाएगा। जैसे ये भी कमेंट इस प्रकार बना हुआ है। तो कमेंट क्या होती है, कमेंट हम विस्तार से जानेंगे। ऐसा डेटा जो कि कंपाइलर रीड नहीं करता, इग्नोर कर देता है, ठीक है, उसको हम कमेंट बोलेंगे। और देते किस लिए है, यूज़र की मतलब जो है बाद में डायरेक्शन के लिए, जैसे कोई भी चीज़ हमको कोड क्यों लिखे हैं, ठीक है, कि कोई अदर यूज़र उसको समझना चाहता है, कोड की रीडेबिलिटी बढ़ाने के लिए यहाँ पर जो है कमेंट का उपयोग किया जाता है। अब हम देखिए यहाँ डिफाइन का उपयोग कर रहे हैं, तो include S T D I O dot S तो सेम टू सेम ले लिए। दूसरी प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव के साथ में डिफाइन कीवर्ड लगाया हमने, और डिफाइन के साथ में हमने पाई की वैल्यू क्या दे दी है, थ्री पॉइंट वन फोर। अब लगा है वॉइड में, तो ये पब्लिक रूप में यहाँ पे यूज़ हुआ है प्री प्रोसेसर में। फिर हमने लिए इंट आर एक वेरिएबल लिए, फ्लोट एस एक और वेरिएबल लिए फ्लोट टाइप का, और प्रिंट कराए हमने क्या, enter the radius of circle. अब जो भी रेडियस एंटर की जाएगी वो मॉड्यूल डी यानी कि इंट टाइप की रहेगी, और कहाँ स्टोर कर ली जाएगी, एम परसेंट के साथ आर में, ठीक है, आर में स्टोर कर ली जाएगी। अब आप देखिए एस हमने ली है किस टाइप का, फ्लोटिंग टाइप का, तो एस में क्या स्टोर होगा, equal to S equal to R into R. R into R का मतलब क्या है, जो आर की वैल्यू एंटर की जाएगी वो दो बार मल्टीप्लाई हो जाएगी उसी में, और फिर इंटू किया जाएगा किससे, पाई की वैल्यू के साथ में, यानी कि थ्री पॉइंट वन फोर के साथ में, और फिर उसके बाद जो कंप्लीट कैलकुलेशन होगा वो कहाँ स्टोर हो जाएगा, एस में, और प्रिंट कर देंगे हम the radius of circle is. अब एस आपको पता है एस प्रिंट करा रहे हैं, एस किस टाइप का है, फ्लोट टाइप का, तो हमको यहाँ फॉर्मेट स्पेसिफायर में लेना है मॉड्यूल एफ और एस को डायरेक्टली लिखना है, और उसके अलावा आपकी जो प्रोग्राम का जो आउटपुट है वो आ जाएगा। चलिए कंपाइल और रन करके देखते हैं, एग्जीक्यूट करके। देखिए पहले बोल रहा है enter the radius of circle. मान लीजिए मैं फाइव एंटर करता हूँ, फाइव एंटर करे तो आप देखिए यहाँ पे जो the radius of circle seventy eight point five zero आ गया। यदि मैं और कोई दूसरी वैल्यू टाइप करता तो उसके अकॉर्डिंग आता। चलिए फिर से करता हूँ कंपाइल एंड रन, और यहाँ मैं कर देता हूँ क्या, आ, हम कर देते हैं सिक्स, और सिक्स करें तो देखिए यहाँ आया है one double one three point zero four. फिर जो आखिरी की वैल्यू है वो खुद ब खुद ले लिया उनने। चलिए तो आप समझ गए होंगे, हम डिफाइन कीवर्ड के तौर पर भी इसका उपयोग देख लिए, और दूसरा हमने फ्लो जो कॉन्स्ट कीवर्ड है उसके तौर पर भी इसका उपयोग करके देख लिए, ठीक है। इसके अलावा एक और जो प्रोग्राम है उसकी अगर बात करूं तो देखिए जो यहाँ पे प्रोग्राम बना है ये वाला, इसको मैं रन करा के बताता हूँ, ठीक है। ये वाला प्रोग्राम हम कहाँ रन करा के देखते हैं, देव सी प्लस प्लस में रन करा के देखते हैं। तो देखिए यहाँ क्या लिया गया है, फ्लोट, यहाँ वैल्यू तो दे दिया गया है कॉन्स्ट के साथ में, परंतु पाई की वैल्यू बाद में चेंज कर दी गई है। तो इसको रन कराएंगे तो यहाँ पे देखिए एरर दे रहा है। अब एरर क्यों दे रहा है, क्यों? क्योंकि पाई की जो वैल्यू है वो क्या है, पाई की वैल्यू फ्लोट टाइप की है परंतु कांस्टेंट है, और कांस्टेंट आपको पता है फिक्स्ड होता है, तो बाद में चेंज होगा क्या, बिल्कुल नहीं होगा, मतलब कंपाइलर एरर दे रहा है। तो ऐसा प्रोग्राम जो है यहाँ पर रन नहीं होगा, क्यों? क्योंकि कांस्टेंट फिक्स्ड होता है। चलिए यहाँ पे हम चलते हैं फिर से हमारे कोड मतलब पीपीटी में।
यहाँ देखिए डिफाइन कीवर्ड के तौर मतलब डिफाइन जो प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव उसके अनुसार भी हमने देख लिए। यहाँ जो है आपका आउटपुट भी दिख रहा है, आउटपुट वहाँ आप चेंज भी हो सकता है क्योंकि इनपुट के अकॉर्डिंग आउटपुट आएगा। अब टाइप्स ऑफ कांस्टेंट की बात करते हैं। तो कांस्टेंट जैसे कि वेरिएबल के प्रकार होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, डेटा टाइप बोलते हैं। डेटा टाइप हम आगे पढ़ने वाले हैं। उसी प्रकार कांस्टेंट भी अलग अलग डेटा टाइप का हो सकता है। तो किस टाइप का हो सकता है, इंटीजर टाइप का हो सकता है। इंटीजर टाइप मतलब जो बिना फ्लोटिंग वैल्यू वाली होती है। फिर रियल या फ्लोटिंग पॉइंट वाला हो सकता है। ऑक्टल या हेक्साडेसिमल हो सकता है। ऑक्टल मतलब जीरो से एट जिसमें होते हैं और हेक्साडेसिमल मतलब जीरो से लेकर फिफ्टीन तक होते हैं, सिक्सटीन तक, ठीक है। तो जीरो से फिफ्टीन हो गया यानी कि सोलह हो गया समझो, और ये जीरो से सेवन यानी कि एट हो गए। उसके बाद कैरेक्टर कांस्टेंट हो गए, जैसे कैरेक्टर का मतलब होता है ए बी सी या जो भी हो सकता है। स्ट्रिंग कांस्टेंट का मतलब होता है कैरेक्टर का ग्रुप। जैसे कि मान लीजिए मैं एस एस डब्ल्यू लिख रहा हूँ तो स्ट्रिंग को हमेशा कैसे लिखा जाता है, डबल कोट में लिखा जाता है, तो ये क्या होगा, स्ट्रिंग हो गया। यानी कि कैरेक्टर के एरे को स्ट्रिंग बोला जाता है। और कॉन्स्ट कीवर्ड से ले रहे हैं यानी कि क्या कहलाएगा वो, स्ट्रिंग कांस्टेंट कहलाएगा। फिर बैकस्लैश कैरेक्टर कैरेक्टर कांस्टेंट भी होते हैं। तो ये सारे जो होते हैं किसके टाइप्स होते हैं, कांस्टेंट के। तो इनकी जहाँ भी जरूरत पड़ेगी हम आगे जो एग्जांपल के तौर पर सारी चीज़ें देखने वाले, मैं प्रैक्टिस भी कराऊंगा आपको बहुत सारे एग्जांपल जब हमारा कंप्लीट थ्योरी पोर्शन कवर हो जाएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे कांस्टेंट के टाइप आप देख सकते हैं, उसी को मैंने एक्सटेंड करके दिखाया हूँ। तो इंटीजर में आप देख सकते हैं इंट आ सकता है, अनसाइंड इंट आ सकता है, लॉन्ग इंट आ सकता है, लॉन्ग लॉन्ग इंट आ सकता है, तो उनकी वैल्यू भी आपको दी गई है। रियल और फ्लोटिंग पॉइंट में आप देखिए यहाँ दशमलव वाली संख्या देखने को मिलती है, डबल और फ्लोट, ये सभी जो है फ्लोटिंग पॉइंट वैल्यू कहलाती है। ऑक्टल में देखिए आप देख सकते हैं एग्जाम्पल के तौर पर जीरो तेरह, और यहाँ देखिए स्टार्ट जीरो से हो गया हमेशा। हेक्साडेसिमल में इस प्रकार जो कैरेक्टर यहाँ पर ग्रुपिंग कर ली जाती है, यानी कि यहाँ पे ए से लेकर एफ तक की वैल्यू भी ली जाती है और साथ में जीरो से लेकर नाइन तक की वैल्यू भी ली जाती है, इसलिए यहाँ पे मिक्स्ड मिलेंगे आपको। इसके अलावा कैरेक्टर कांस्टेंट में आपको एक्स वाई जेड इस प्रकार स्ट्रिंग में कैरेक्टर का ग्रुप होता है। तो ये सारी चीज़ आप देख सकते हैं कांस्टेंट के अंतर्गत। अब बात करते हैं लिटरल्स की। तो लिटरल्स मैंने बताया था कांस्टेंट बनाते हैं हम कॉन्स्ट कीवर्ड के तौर पर, परंतु उसकी वैल्यू फिक्स्ड होती है इसलिए वो तुरंत इनिशियलाइज हो जाता है। यानी कि जब हम कांस्टेंट बनाते हैं तो उसको तुरंत वैल्यू दे देते हैं। जैसे आप यहाँ देखिए कॉन्स्ट कीवर्ड के तौर पर इंट टाइप का हमने एक्स लिए, एक्स को हमने 25 दे दिए और 25 हम तुरंत दे रहे हैं, इसका मतलब क्या है, वो कहलाएगी लिटरल्स। अब लिटरल्स जब है तो सिंपल सी बात है, वो नंबर भी हो सकता है, वो फ्लोट वैल्यू भी हो सकती है, वो स्ट्रिंग भी हो सकती है। तो लिटरल्स के भी कुछ प्रकार होते हैं, ठीक है। तो आप समझ गए लिटरल्स क्या होते हैं, यानी कि C Language में जब हम कोई प्रोग्राम बनाते हैं उसमें कांस्टेंट कीवर्ड के तौर पर कांस्टेंट डिफाइन करते हैं, तो सिंपल सी बात उसको तुरंत वैल्यू असाइन कर दी जाएगी। तो जो वैल्यू असाइन कर ली करी जाती है तुरंत उसको बोलते हैं लिटरल्स, ठीक है। जैसे हम ट्वेंटी फाइव को लिटरल्स बोलेंगे, ठीक। इसके अलावा कुछ और चीज़ें ले रहे हैं तो उसको लिटरल्स बोलेंगे। उसके प्रकार भी हम देख लेते हैं। तो लिटरल्स के प्रकार कुछ चार प्रकार के होते हैं, जैसे इंटीजर प्रकार का होता है, फ्लोटिंग प्रकार का, कैरेक्टर और स्ट्रिंग प्रकार का। तो चलिए एक एक करके हम देख लेते हैं। जैसे इंटीजर, तो इंटीजर में मैंने बताया डेसिमल भी आ जाता है, ऑक्टल भी आ जाता है, हेक्साडेसिमल भी आ जाता है, जो कि पूर्णांक होते हैं, यानी कि जिसमें दशमलव नहीं होता। फिर बात करते हैं फ्लोटिंग पॉइंट की, तो फ्लोटिंग पॉइंट में माइनस प्लस कुछ भी हो सकता है, परंतु बीच में दशमलव लगे होते हैं, ठीक है, ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। फिर कैरेक्टर लिटरल्स जो होते हैं एक्स वाई जेड या जो भी, और स्ट्रिंग में जो होते हैं कैरेक्टर्स के ग्रुप होते हैं, जैसे इस प्रकार आप देख सकते हैं, ठीक है। चलिए ये तो ये तो थी हमारी कंप्लीट कांस्टेंट की चीज़ें, आपको समझ में आ गई होगी। प्रोग्राम भी मैंने बनाकर बताया, वहाँ पे आप उसको अपने टर्बो सी प्लस प्लस में क्या करना है मैंने बता दिया, और देव सी प्लस प्लस में क्या करना है वो भी मैंने बता दिया। तो आप दोनों में किसी भी आईडी का उपयोग कर सकते हैं और अपने अनुसार वहाँ पे प्रोग्राम को रन करा सकते हैं। इसके बाद भी अगर कोई दिक्कत है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, ठीक है। कमेंट बॉक्स में आपको प्रॉब्लम आएगी तभी नहीं बताना है, प्रोग्राम मतलब जो वीडियो है वो अच्छा लगा या आपको कोई सजेशन देना है तो जो भी दिक्कत है या फिर नहीं भी है तो आपको कमेंट अवश्य करना है और वीडियो को लाइक करना है और दूसरों तक जरूर पहुंचाना है, शेयर करना है मतलब, ठीक है। तो ये तो आपको पता ही होगा, एक मिनट भी नहीं लगता, आप इतना सा काम कर दिया करो तो मुझे भी थोड़ा सा मोटिवेशन मिलेगा, ठीक है।